कि नौस्कार मैं हूँ आरके प्रजापती और आप देख रहे हैं डीपी एजुकेशन अपडेट जैसा कि आप पढ़ रहे थे लुसेंड से हमने स्टाट किया है प्राचिन भारत का इतियास हुख है हमने कहां स स्टाट किया है लुसेंड से जो किसी भी किसी भी परिछाओं के लिए बहुत ही महत्त्पुन हो जाती है लुसेंड हर्पिस्ट परता है चाहे हो таким pratका तैयार आप और या किसी इस्टेट phi से का त्यारी कर रहा हो ये किसी वन डे एक्जाम का त्यारी कर रहा हो लुशेंट का बोलते हैं न सभी सब्जेक्ट में सभी सब्जेक्ट का इंडिविजुल बुक में सबका बाप है लुशेंट मतलब यहां से पढ़ लेने के बाद 80-90% सीधा लड़ जाता है ठीक है तो हमने अब सोचा है कि लुशेंट को ही अच्छे से किलियर कर दे और आप हमारे विडियो में अन तक बने रहें आज का क्लास बहुत ही सांदार होने वाला है गर्दा होने वाला है हमने पिछले क्लास में देखा था धर्म गरं तेबं में 83 गरं से मिलने वाली परमहत्पुन जानक करी जिसका आज का क्लास बहुत ही सांदार होने वाला है बहुत ही गर्दा क्लास होने वाला है जिसका आज के क्लास को हम नाम भी दे दिया है गर्दा क्लास ठीक है आज का क्लास का नाम हो गया है गर्दा क्लास ठीक है तो आगे बढ़ते हैं हम लोग इशाट करते ही सेशन क देखिए पुरात्त तो समंदी साक्ष से जो मिलने वाले जनकारी हैं जैसे कि हम लोग को पता होगा ये पुरात्त तो समंदी साक्ष से सिक्के मिले हुए अभी लेख मिले हुए इसमारक या पुराने भवन मिले हुए जिसे प्राचिन भारत का इतिहास के बारे में जानने को को मिलता है यही सब सुरोत है जहां जैसे कि खुदाई होती है कोई सब चीज मिल गया तो कैसे जान गए कि आसे उसका पहले देखते हैं कि यह कितने पुराने शमान है जैसे कि ओजार मिल गया यह पत्थर का कुलारी मिल गया तो उसको पहले यह जाचते हैं कि कितने साल पुर प्रियास के बारे में चानने का प्रियास करते हैं वहीं से हमारा पूरा इतियास लिखा गया है तो आगे साक्ष के रुक में हम लोग मुर्तियां भी देखे हुएं मुर्ति से मिलने वाली जानकारी है चित्रकला से मिलने वाली जानकारी है और अब सेसों से मिलने वाली जानक अब तक का पूरा शंपुन खेल जगद का जितना भी मैडल बगर है जितने खेल आईजन किये गए हैं जिसको आवाड मिला गया है कहां आईजन किया गया है मतलो सारे खेल समंदी सारे पॉइंट्स को इसमें हम किलियर किये हुए यह काफी महत्पुन हो जाता है इसको अंतक जरूर से जरूर देख लें जो यह पूरा खेल समंदी जितने भी करेंट पर इसका निप्टा रहा हो जाएगा ऑल खेल चाहे क्रिकेट हो फुटबॉल हो वल्लीबॉल हो टूर्णामेंट हो वर्ल्ड कप चॉल रहा था आईसी ऐसी का यह सारा से एसिया कप है सब कुछ इस य llev बज्वे हैं शर एलग्सब्र कनिंगं को क हाई जाता है किको कहा जाता है सर ऐलेग्सेंडर कणिंगंगं आपको याद रखना हैकि भारत के जो पितामा है पुरात्त तो साफ्त के सर एलेकजेंडर को कहे जाते हैं एलेकजेंडर को कहे जाते हैं ठीक है आज से हम लोग देखेंगे करीब 14 वह इसापूर्ग उस समय जो एक एस्या माइनर एक जो अस्थान है ठीक है वहां एक बोगाज कोई अभीलेक लिखा गया है कहां से मिला गया है तो एस्या माइनर से मिला है बोगाज कोई इसमें बोगाज कोई अभीलेक से हमें पता चलता है कि उस समएं जो बेदिक देपता, बेदिक देपता कौन-कौन जैसे कि मित्र, वरुन, इंद्र और नाषठ है, नाषठ कोई अस्वेणी कुमार के नाम से जानते हैं इनके बारो में जानने को प्राप्त होता है, जानकारी प्राप्त होती है, ठीक है किस अभी लेख से तो बोगाज कोई अभी लेख से आपको याद रखना होगा जो बेदिक देपता की जानकारी कहां से मिलती है तो बोगाज कोई बोगाज कोई का जा नहीं है कोई है कोई था वहाँ पे तो कौन था तो बैदिक देपता थे कौन-कौन बैदिक देपता थे तो इसमें हम जानेंगे मित्र वरुन इंद्र नाशत यानि अस्विन कुमार ये सब देपता मिलते थे यह है बोगाज कोई का जो आप देख पा रहे होंगे यह बोगाज कोई का अभिल्यक है इसमें बैदिक देपताओं के साक्ष मिले हैं इंद्र वरून मेत्र और नाशत्ति के देखिए मद्यभारत में जो भागवत धर्म का विकास हुआ है इसके जानकारी हमें कहां से मिलती है जो बेसनगर का जो बिदिशा जो गरूड अस्तंभ है इससे हमें मद्यभारत में भागवत धर्म का विकास का परमान मिलता है उसमें जो यह अभिलेक लिखा गया था उसमे हभिष्णु रष्ट के समय। होल रच के समय nobody can be grow with अस्तम से प्राप्त हुए आपको याद रखना है भागबत धर्म भागबत धर्म किसे सम्ढद्ध है भागबत धर्म भागबान विष्णु से त्वाए llevar रहे गांवत द से पता चलता है आपको याद रखने का एक ट्रिक दे दिये हैं इसको अच्छे से आप याद कर लेंगे यह एक्जामें पूछे जाते हैं भागवा धर्म के पिकास का परमान किस अभी लेख से प्राप्ते तो गरुड अस्तंब अभी लेख से ठीक है आगे बढ़ेंगे हम लोग सरपर्थम भारत वर्ष का जिक्र जो है हाथी गुमफा अभी लेख से आपको याद रखने के लिए आपको बता दूँ भारत वर्ष में जीने वाले जितने भी भारत वर्षी हैं मतलब कई हाथियों के ज्यादा हाथियों के जैसा पावर है तो भ हाथी गुमफा अभी लेख से भारत वर्ष के जिक्र कहा हुआ है हाथी गुमफा अभी लेख से ठीक है आप देख पा रहे होंगे आप देखेंगे सरपर्थम दुर्भिक्ष की जानकारी दुर्भिक्ष की जो दुर्भिक्ष के बारे में जो जानकारी देने वाले जो सुरक्षित रखते हैं कई बहुता है कहाँ पे तो शोओ गोरावी लेक में खाधान यानि भोजन को सुरक्षित रखने का याँप П्रमान मिल्ड़ है उसके पटा चला है कि पुराने समय में प्राचिन समय में गड़े के घर बनाये जाते और उसमें खाधानों को सुरक्षित रखा जाता होगा आप देख पा रहे होंगे यह जो आप देख रहे हैं यह गड़े ठीक है इस गड़े को देखिया आप गोल देशा जो बना हुआ है इसमें शुरुआती दोर में इसमें अनाज रखा जाता था उपर से ढंग दिया जाता था इसमें क्या होता था कि आने वाले आंदी तुफान सबसे बचके रहते थे सर्ते नहीं थे जल्दी क्योंकि ये बना हुआ होता था एक मान के चलिए तो को सुराही घड़ा के तरह होता है अभी भी आप विक्रम सिला विस्विद्याल अगर कोई गए होंगे तो उहां पर आपको इस तरह का दिखाई पड़ेगा इस तरह का गड़े के तरह सुराही दि अक्रमन देखे विफंट का जो अक्रमन था विफ्यस्तर करदे चीज़ेगा याद रखने के लिए ट्रीक के जानकारी सबसे पहले भीत्री अस्तमलेक से मिलता है हुनत द्वारा जो आक्रमन किया गया सीधा भीत्तर कर दिया गया यानि भीत्री अस्तमलेक से हुन आक्रमन सीधा भीत्री अस्तमलेक से प्राप्त होता है सती पर्था का जो लिखित साच है जो आप अभी सुनते होंगे कि पहले के समय प्राचिन समय में सती पर्था हुआ करता था सती पर्था चलाया जाता था तो इसका जो लिखित है जो साक्ष प्राप्थ हुए वो एरन अभिलेक से प्राप्थ हुए एरन अभिलेक किसके सासन काल में लिखा गया था उस समय सासन थे सासक थे भानुगुप्त इसके समय यह प्राप्त हुए है सती पर्था का लिखित साक्ष ठीक है इसके बारे में बिस्त्री जानकारी देखेंगे हम लोग देखें यह एरन अभिलेक हम लोग देख पा रहे हैं ये है आपको जिस तरह यहापे बता दिये थे एरन अभिलेक से ये साक्ष मिले हुए है अब देख रहे होंगे ये सुगर के तरह बना हुआ था एरन अभिलेक में और ये सती देवी का मूर्थी ठीक है आगे भी हम लोग देखेंगे इसको बिस्त्रित डिसकस करते हैं इस पे सती आखिर ये सती पर्था क्या होता था किस परकार ये से इस पर्था को लोग चलाती थे देखें सती पर्था में दरशल होता क्या था अगर किसी महिला का पती मर गया हो देखिए आप भी इस चिता पर देख पा रहे होंगे किसी महिला कादर पती मर गया हो और महिला जिन्दा है तो उस पती को जलाने के दौरान महिला को चाहे जिन्दा ही क्यों न हो एक तो देखिए उसका पती मर गया सबसे बड़ी दुखी बात तो यह होती थी लेकिन उसके साथ पती के साथ जिन्दा महिला को भी चिता पे लेटा के जाँ दिया जाता था ठीक है तो यही बोलते हैं सती पर था मतलब यह कहा जाता था कि आप अपने पती के परती सती हैं या नहीं इसको जाँचने के लिए लोग गाँवाले ऐसा करते थे मतलब पती के साथ ही पत्नी को भी चिता पे लेटा दिये जाते थे सरपर्थम 4 अक्टूबर 4 दिसमबर 1829 इस भी में ब्रह्म समाज के जो संस्थापक है भारत में क्या देखेंगे भालोग ब्रह्म समाज के जो संस्थापक है राजाराममोहन राए इनों ने सती पर्था के खिलाब आवाज उठाया इनिके परियासों से चार दिसंबर चार दिसंबर 1829 इसवी में चार दिसंबर 1829 इसवी में अंग्रेजों द्वारा सती पर्था पर रोक लगाये गया ठीक है किसके परणाम सरूप तो राजार राम मुहन राईजीर के द्वारा जो इनके खिलाब अवाज उठाये थे इनके परणाम सरूप अंग्रेज सरकार सती पर्था पर रोक लगा दिये ठीक है साथ वाहन राजाओं का जो इतिहास है साथ वाहनों के समय क्या था कोई उसका परमुक या इसपेसल कोई जानकारी कहीं से नहीं मिलती है ठीक है कोई इसका गवाण नहीं है शबूत नहीं है तो बस इसपेसल है तो वो अभी लेखों से जितने भी अभी लोग अभी लेखों के अधार पर जितने भी जानकारी मिलती है उसी के अधार पर साथ वाहन राजाओं का इतिहास लिखागे है ठीक है साथ वहां राजाओं का जो इतियाज लिखा गया किसके सिर्फ अभिलेखों के अधार पे लिखा गया है ठीक है चलिए आगे बढ़ते हैं लोग रेसम बुनकरों की जानकारी है मंसुर अभिलेख से प्राप्त है आपको बता दें मंसुर अभिलेख यानि मंसुर अभिलेख में जो रेसम जो बुनकर है अब इसको इस तरह याद रख सकते हैं रेसम बुनकर मंद मंद रेसम बुने जा रहे है रेसम बुनकर मंद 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 सोर यानि मंद मंद रेसम बुने जा रहे है यानि रेसम बुनकरों की जानकारी कहा से मिलती है तो मंद सोवर अभी लेक से जानकारी मिलती है रेसम मुनकरों की जानकारी मंद सोवर अभी लेक से पता चलता है देखें कस्मीरी नभ पाशानी पुरास्थल जो कस्मीर से जो नभ पाशान यह देखें पाशान कल दो भाग में बाट दिया नभ पाशान और पुरा पाशान यह पहले उसे पुरा पाशन बोलते हैं बाद में हुआ उसे नप पाशन बोलते हैं नप पाशन नप पाशन में जो गरतावास गड़े के घर जो बनाये जाते थे रहने के लिए उसके साक्ष मिले हैं कहां से मिले हैं तो कस्मीर के नप पाशानिक पुरास्थान पुरास्थल जो है भी होती थी देखिए गार्थाबास इने गड़े के घर में उतरने के लिए सीड़ियां भी हुआ करती थी जिस परकार आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे इस फिगर में यह गड़े का घर बना दिया गया है और इसमें नीचे उतरने के लिए सीड़ी भी बनाया जाता था आहत सिक्य बोलते हैं क्या बोलते हैं आहत सिक्य बोलते हैं इसी को साहित्य में देखें साहित्य में अगर बात करें तो इसको काशारपन कहा गया है ठीक है और सबसे पहले जो यह जो काशार जो सिक्क्य पर जो लेख लिखा गया है यह किसके समय लिखा गया है तो सरपर्थम सिक्के पर लेख लिखने का जो कारे था वो यवन शास्कों द्वारा करवाय गया था ठीक है तो किस परकार ये लेख लिखवाय गये थे आपने देखा होगा ये जो इस पर लेख लिखवाय गये है ठीक है यह जो आप लेख लिख वाद देखें हैं यह सबसे पहले किसके द्वारे करवाया गया यवन शास्कों के द्वारे करवाया गया ठीक है समुद्रगुप्त की जो बीना बजाती हुई मुद्रय वाले सिक्के हैं उससे समुद्रगुप्त के संगीत प्रेमी होने का प्रमान मिलता है एक सिक्के पे आप देखेंगे कि समुद्रगुप्त बीना बजा रहे हैं उससे ये असपस्ट हो जाता है कि समुद्रगुप्त जो सासक थे वो बहुत ही संगीत प्रेमी वा करते थे यह जो आप figure में देख पा रहे होंगे शमुद्र गुप्त देखिए बीना बजा रहे हैं यह है बीना ठीक है बीना बजा रहे हैं समुद्र गुप्त इससे यह पता चलता है कि शमुद्र गुप्त संगीत प्रेमी थे ठीक है तो इस प्रकार आगे हम बढ़ेंगे अरिक मेडू कहाँ पुद्डू चरी के पास है अरिक मेडू से रोमन सिक्के प्राप्त हुए जो आप रोमन सिक्के आप जान रहे होंगे जो पढ़े होंगे रोमन सिक्के आप नहीं पढ़े तो मैं बता रहा हूँ रोमन सिक्के जो है सबसे पहले देखे अरिक मेडू से प्राप्त हुए है आप ये जो रेड कलर में देख रहे होंगे वो अरिक मेडू है क्या है अरिक मेडू ठीक है ये वाला क्या है अरिक मेडू है यहां से रोमन सिखे प्राप्त हुए अरिक मेडू का आप नीचे देख पा रहे होंगे करकती उससे नीचे आप देख पा रहे होंगे काबेरी पटना में ठीक है काबेरी पटना चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं अब एक चीज़ आपको बता दें सबसे पहले जो भारत का जो सम्मं रहा था यानि ब्यपारिक शम्मंद का है रायरितिक शम्मंद का है तो यह सबसे पहले जो सम्मंद रहा था यह किन-किन देशों से रहा था तो देखते हैं भारत का शमंद सबसे पहले बर्मा से पूरब में बर्मा है भारत के पूरब में किदर है क्या है बर्मा है ठीक है जिसे हम लोग बरतमान में म्यामार के नाम से जानते हैं, ठीक है, इनके साथ सम्मंद था, बैपारिक शम्मद, मलाया, जिसे हम शुवन्दिप कहते थे, कहते थे पहले, ठीक है, मलाया को क्या बोलते थे, शुवन्दिप बोलते थे, कमबोडिया को क्या बोलते थे, कमबोज जावा को यवदीब के नाम से, जानते थे, इन सबों के साथ, ब्यपारिक संबंध थे, किन का भारत का, तो आपने देखा, भारत का संबंध किन किन देशों के साथ था, पर एक चीज और बदा दू, अभी लेखों को जो, अब फोटो खिंचते हूंगे, ठीक है, अब फोटो खिचते होंगे तो फोटो का जो अध्यन होता है उसको फोटोग्राफी बोलते हैं ठीक है हर किसी चीज का जो अध्यन होता है उसे ग्राफी से नाम जोड़ के जानते हैं ठीक है फोटोग्राफी अब देखें मधुमखी पालन है आप जानते होंगे मधुमखी पालन अगर आ क्या बोलते थे आप हमें कमेंड के माद्ध हम से जवाब देंगे कि रेशम की पालन को हम क्या बोलते थे ठीक है आपको बता दें कि मतद से पालन को हम पीसी कल्चर बोलते थे उसी परकार यहां पे अभिल्यक अभिल्यक का जो अध्यन है उसे हम क्या बोलते है एपी ग्राफ कच्छा छठी से बार्मी आप जान रहेंगे छठी में कुछ और पढ़ें लेकिन अभी कुछ और है कारण क्या है वो सारे डेटा चेंज होते जाते हैं तो हम अपडेटेड डेटा के साथ आपके पास लेके पेश हुए हैं जो कच्छा छठी से बार्मी तक होगी हमने उसका एपिसोड फर्स्ट हमने करवा दिया है तो आप जाएं हमारे चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लें हमारे चैनल से जुड़कर संपुन भारत का भुगोल NCRT शार को पढ़ना श्टार करें हमने पहला टॉपिक की क्लियर कर दिया भारत का भुगोलिक अवस्थिती ठीक है अब एक एक टॉपिक हम डीटेल में पढ़ाये हुए हैं आप किसी भी परिक्षा का तयारी करें हैं अप यहां से पढ़ेंगे तो बहुत जाले बेनीफीट होने वाला है इसलिए कहते हैं हम अपना क्लास का नामी रख देते हैं गरदा क्लास एक बार यहां से पढ़ लेना तो बांक की इधर उदर जाने भटकने की कोई जोरुत ही नहीं होगे बहुत डीप पढ़ाते हैं चलिए अभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले और हमने श्रंपुल भारत का भुगोल जो एपिसोड दूसरा था हमारा वो भी हमने लेके आया है ठीक है एपिसोड पीछे आप देखें एपिसोड फर्ष और एपिसोड सकेंड दोनों आ गया है आप इसे देख लें एक साथ आपको मिल जाएगा आप दोनों कलास जरू करें चलिए आगे बढ़ते हैं उत्तर भारत के मंदिरों की जो कला है उत्तर भारत भारत जो आप देख पा रहे होंगे देखे इसको अगर यहां से बांड दें ठीक है तो आप देख पा रहे होंगे कि इधर हम लोग क्या बोलेंगे इसको उत्तर भारत बोलेंगे नौर्थ इंडिया इसको बोलेंगे शाउथ इंडिया यह दक्षिन भारत यह है बीच वाला भाग यह वाला देख पा रहे हैंगे यह बीच वाला भाग है तो उत्तर भारत में जितने भी मंदिर बनते थे मंदिर के जो सैली होते हैं, मंदिर बनाने के जो कला होता था, यानि मंदिर का जो डिजाइन होता था, उसको हम लोग क्या बोलते थे, तो नागर सैली बोलते थे, मंदिर बनाने का जो डिजाइन था उत्तर भारत में, उसको हम नागर सैली जानते थे, नागर सैली के नाम से उत्तर भारत में इधर हम बात करें उत्तर भारत में बात करें तो नागर सेली अद्दक्षिन भारत में बात करें तो दर्विर सेली चलिए हम देखते हैं नागर सेली होता कैसे है यह जो आप मंदिर देख पा रहे होंगे यह जो मंदिर का डिजाइन देख पा रहे होंगे य इसे क्या बोलते है नागर शेली यह है नागर शेली ठीक है यह से मंदिर का डिजाइन है आप देख पारोंगे यह नागर शेली का है और आगे हम लोग देखेंगे इसे बोलते हैं दर्विड शेली जो स्री रंगनात जो स्वामी का मंदिर है यह दर्विड शेली में होता है दर्वण सेली में थे यानि एक पे एक ऐसे ऐसे करके ऐसे बनाते थे तैंडर 민व कर अधर यहीं डिजाइन अब देख पार होंगे यह दर्वीड अकल कCOM पैचान है तक यह ऊपर भी क्या होता है एक गुंबद नर्मां नहीं होता यह होता है जो आग यहां देख पा रहे होंगे ठीक है यह हम लोग जो इदर उत्तर भारत में मंदीर देखते हैं इस तरह आकार होता है उपर में क्या होता है यह गुंबद नुमा होता है लेकिन इसमें उपर गुंबद नुमा नहीं होता है नीचे से जाता है लेकिन उपर में चोड़ा होता है ठीक है इसको क्या बोलते हैं दर्विड सेली बोलते हैं उत्तर भारत में नागर सेली और दक्षिन भारत में दर्विड सेली चलिए आगे बढ़ेंगे दक्षिनापत के मंदीर का जो निर्मान था वो नागर सेली और दर्विड सेली दक्षिनापत कहें तो आपने देखा होगा जिसकी यह भारत बना रहे हैं ठीक है आपको हम यहां से बांट दिये थे तो नीचे के भाग को हम नीचे के भाग को क्या बोलते थे South India नेचे के भाग को क्या बोलते थे हम South India बोलते थे उत्तर उपर के भाग को बोलते थे North India यहीं हम बीच वाले भाग को क्या बोलते थे इसको बोलते हैं दक्षिनापत यह जो बीच वाले भाग देख पा रहे होंगे यह है दक्षिनापत देखे उत्तर भारत में नागर सेली दक्षिर भारत में दर्विड सेली और बीच वाले भाग में नाही नागर और नाही दर्विड कहें तो दोनों का ही हलका हलका परभाब पड़ा इसको बोलते हैं बेसर सेली इसको क्या बोलते हैं हम लोग बेसर सेली या बेसर सेली के नाम ना ही ऊपर गुम्बदनुमा होता है और ना ही नीचे जाए इसमें उपर भी चोड़ा होता है नीचे भी चोड़ा मतलब एक सिंपल ही मकान के तरह यह बनाये जाता था ठीक है इसे ही बोलते हैं बेसर सेली बेसर सेली ठीक है चलिए आगे बढ़ेंगे हम लोग देखिए पंचायतन सब्द जो है मंदिर रचना से पता चलता है पंचायतन जो सब्द है वो कहां से आया है मंदिर रचना से यह सब्द मिला है ठीक है यानि मंदिर रचना का जो आप पीछे बताये थे उसका जो सैली होता है बनाव मंदिर कब पंचातन सेली कहलाती है जब मुख्य मंदिर जो मुख्य मंदिर होता है चार छोटे-छोटे मंदिरों से घिरा होता है ठीक है चारों साइड छोटे-छोटे मंदिर से घिरा होता है उसी को बोलते हैं तब यह मंदिर क्या कहलाएगा पंचातन सेली में कहलाएगा ठ ऐसे की कंदरिया का महादेव मंदिर हम लोग आगे देखते हैं कंदरिया के यह आप देख पा रहे होंगे यह कंदरिया का महादेव मंदिर ठीक है इसमें देखें यह बड़ा मंदिर है इसके चारों साइड यह देखें छोटे-छोटे मंदिर है चारों साइड छोटे-छोट मंदिर है तो इसे हम क्या बोलते हैं? पंचयतन सेली के मंदिर के नाम से जानते हैं ठीक है? आगे हम लोग देखेंगे दूसरा देखिए ब्रमेश्वर मंदिर भूमनेश्वर आप देख़ पारहेंगे फिगर के मादे मुझा आपको दिखाने का प्रयास करेंगे हम लोगर य चोटे-चोटे मंदिरों से घिरा है इसे बोलते हैं पंचायतन से लिके मंदिर ठीक है और फिर आगे कद देखते हैं लक्षमन मंदिर जो खजुरहाओं में है लक्षमन मंदिर कहा है खजुरहाओं में आपको दिखाने का प्रियाश करेंगे यह लक्षमन मंदिर लक्षमन मं मंदिर उसके चारो साइड यह कि यह मंदिर है दो मंदिर तीन मंदिर और यह चार मंदिर चार चोटे-चोटे मंदिरों से गिरा है इसलिए इसे भी हम पंचायतन सेली के नाम से जानते हैं पंचायतन सेली का यह मंदिर है चौता अप्सन देखते हैं लिंग राज मंदिर भू यह व यह मंदिर और इधर मंदिर याँ साइड मंदिर तही कि इसा फॉड्व से नाम से जानते यह यह पंचैतन सेली और शुक्तर फॉर्टीक कोकेएअ बाकि इदर दिखे छोटे-छोटे मंदिर छोटे-छोटे छोटा-छोटा बहुत ही छोटा चोटा इसमें उस साड भी आ तो छोटे-छोटे मंदिरों से घिराए इसलिए बोलते है इसे पंचयातन से लेके नाम से ठीक है और यह आप छठा ओपसन देख पा रहे होंगे दोंगेश्वर मंदिर महराष्ट में जो गोंडेश्वर मंदिर देख रहे होंगे यह गोंडेश्वर मंदिर देख रहे होंगे आप यह गोंडेश्वर मंदिर ठीक है यह बड़ा मंदिर के पालगा दुबार हम उसको कर देते हैं यह हो गया दो तिर चार मंदीर से मुख्य मंदिर घिरा हुआ है इसलिए इसे भी हम पंचयतन सेली से हम जानते हैं ये भी पंचयतन में बना हुआ कौनसा गणनेश्वर मंदिर महराषtt semi चलिए यहां तक आपको हर चीज समझ में आ गिया होगा तो आपसे एक रिक्वेस्ट हैं, आज ही आप हमारे सेशन से जुड़ें, बिलकुल फ्री याभी के लिए बिलकुल फ्री है, तो आप हमारे सेशन को जुड़ने के लिए तुरंत सब्सक्राइब करें, और फ्री में अभी जूड सक वो हमेशा आपको update रखने के बाति कहती हैं ठीक है मैंने मोटो कहाई DPA education update का DPA education update आपको रखे हमेशा update यानि आप किसी भी topic को हमारे channel से पढ़ते हैं तो आपको हमेशा updated वीडियो मिलेंगे मतलब topic पुराने होंगे या नए होंगे फर्क वो नहीं है data नया होता हमेशा अब दिखिए हर बार खेल या पुछा जाता जाता है कि वह Random थोग इसे जेपको नहीं UP तो पता चलता है कि हमने तो कुछ और याद किया था और अभी कुछ और हो गया, घर में आके जमने मिला थे तो पता चले हैं बहुत बढ़ा गलती करके आ गए इसलिए यह सब गलती आप लोग ना करें इसके लिए हमारे चनल को अभी सब्सक्राइब करें और तो हमारे updated वीडियो से जुड़ें, ठीक है, हम subject wise भी class देते हैं, जैसे कि अभी जोग्रफी का चल रहा है, जोग्रफी के class में हम updated जितना data है, data old हो जाता है, जोग्रफी में क्या होता है, data old हो जाता है, लेकिन हम अभी जो लेके आए हुए है, वो सब new data है, ठीक है, तो हम latest data new data